नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे भोपाल रामगंज मंडी के बीच railline बिछाई जा रही है उसके बारे में। तो इसमें हम जानेंगे कि इस लाइन का कुल बजट कितना है और कितने किलोमीटर की होगी ये railline और किन किन राज्यों से होकर ये railline गुजरेगी और कौन कौन सी जगह पर रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे और इस railline के क्या फ़ायदे होंगे और कब तक ये जो पूरा प्रोजेक्ट है ये बनकर तैयार हो जाएगा और इस पर रेल चलने लगेगी और अभी तक इसका कितना काम हुआ है और कौन से स्टेशन तक अभी इसकी जो railline बिछाई गई है तो वहाँ तक ट्रेन चालू हुई है। ये जो railline है ये रामगंज मंडी, राजस्थान के रामगंज मंडी से शुरू होकर भोपाल तक बनेगी और इसमें रामगंज मंडी से लेकर और जूना खेड़ा तक इसका काम शुरू हो गया है और वहाँ तक रेल चलने लग गई है। और इसकी जो लंबाई है वो रहेगी दो सौ बासठ किलोमीटर और इसमें लगभग 2000 करोड़ रुपए का खर्च आएगा। तो इसका जो बजट है वो 2000 करोड़ का रखा गया है और इसकी कुल लंबाई दो सौ बासठ किलोमीटर रहेगी और ये मध्यप्रदेश और राजस्थान दो राज्यों को जोड़ेगी। और इसका जो ये जो प्रोजेक्ट है ये 2024 में बनके कंप्लीट हो जाएगा। अब जानते हैं कि जो रामगंज मंडी से लेकर कोटा के बीच में जो railline बनेगी तो उसमें कौन-कौन से स्टेशन बनाए जाएंगे और कौन-कौन से स्टेशन है वो बनकर तैयार हो गए हैं। तो राजस्थान की तरफ से रामगंज मंडी से ये railline शुरू होगी और अगला स्टेशन पड़ेगा इसमें जुल्मी, तीसरा स्टेशन रहेगा jhalawad सिटी, अगला रहेगा झालरा पाटन, फिर जूना खेड़ा। तो जूना खेड़ा तक अभी ट्रेन चालू हो गई है और ट्रेन चल रही है। उसके बाद में अमेठा और अकलेरा, तो अकलेरा तक भी कुछ महीने में ट्रेन चालू करने का काम है वो शुरू कर दिया है। इसका जो निरीक्षण था वो कर लिया गया है पटरियों का और कुछ ही महीनों में अकलेरा तक ट्रेन चालू कर दी जाएगी। अगला स्टेशन रहेगा घाटोली, घाटोली तक ट्रेन लाइन बनकर तैयार हो चुकी है। फिर मध्यप्रदेश के रेलवे स्टेशन इसमें पड़ेंगे, वो रहेंगे भोजपुर, खिलचीपुर, rajgarh, ये सब rajgarh ज़िले के अंदर आएंगे। ब्यावरा ये भी rajgarh ज़िले के अंदर ही है और rajgarh में आकर यहाँ पर जंक्शन बन जाएगा, क्योंकि ग्वालियर से और इंदौर के लिए जो लाइन जा रही है गुना होकर वो ब्यावरा में आकर इस लाइन से मिल जाएगी। अगला स्टेशन पड़ेगा नरसिंहगढ़, फिर रहेगा श्यामपुर, अगला स्टेशन रहेगा बकनियन भूरी, अगला स्टेशन रहेगा संत हिरदाराम नगर और लास्ट स्टेशन रहेगा इसका भोपाल जंक्शन। तो ये टोटल दो सौ बासठ किलोमीटर की ये railline रहेगी। जो राजस्थान में लगभग इसका काम है वो पूरा हो चुका है और मध्यप्रदेश में इसका काम चल रहा है, क्योंकि अभी 800 करोड़ रुपए का जो बजट है वो मिल चुका है।
अभी 800 करोड़ रुपए का बजट रेलवे की तरफ से मिल गया है, तो इसका जो काम है वो चालू हो गया। अब जानेंगे ये जो railline है इसके बन जाने से क्या-क्या इससे फ़ायदा मिलेगा। तो भोपाल-रामगंज मंडी railline भारतीय रेलवे एमपी के लोगों को नई सौगात देने जा रहा है और भोपाल से राजगढ़-व्यावरा की यात्रा अब और आसान हो जाएगी। रेलवे की ये सौगात मिलने के बाद में राजगढ़ से भोपाल आने में अभी 3 घंटे लगते थे, अब ये railline बन जाएगी तो डेढ़ घंटे में ही राजगढ़ से भोपाल पहुंचा जा सकता है। यानी कि डेढ़ घंटे से भोपाल से ब्यावरा और ब्यावरा से भोपाल तक की आवाजाही हो सकेगी। रेलवे द्वारा एमपी से राजस्थान तक भोपाल-रामगंज मंडी railline पर काम किया जा रहा है, जिसका कार्य 2024 तक पूरा होने की उम्मीद है। भोपाल-रामगंज मंडी railline का कार्य पूर्ण हो जाने के बाद मध्यप्रदेश और राजस्थान के यात्रियों के लिए यात्रा करना बेहद सुलभ और आरामदायक हो जाएगा। इसके साथ ही यात्रा में लगने वाला किराया भी और समय भी बचेगा। किराए में करीब सौ रुपये की कमी आएगी और काम पूरा होने के बाद राजगढ़, ब्यावरा, नरसिंहगढ़, कुरावर, श्यामपुर, दोराहा, मुबारकगंज जैसे क्षेत्रों को सबसे अधिक लाभ होगा। इसके साथ ही railline बनने के बाद राजगढ़ से खिलचीपुर, भोजपुर, घाटोली, इकलेरा, जूनाखेड़ा, झालरापाटन और रामगंज मंडी जैसे क्षेत्र के लोगों को भी रेलवे की सुविधा मिल जाएगी। रेलवे द्वारा एमपी से राजस्थान तक भोपाल-रामगंज मंडी railline पर काम किया जा रहा है और जिसकी लंबाई दो सौ बासठ किलोमीटर है। रेलवे द्वारा इस कार्य को वर्ष 2024 तक पूरा कर लेने की संभावना जताई गई है, जिससे लोगों को कई तरह के फायदे होंगे। राजधानी भोपाल से सीधा संपर्क होने के बाद राजगढ़ जिले में व्यापार और व्यवसाय में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और इसके साथ ही चिकित्सा, रोजगार और पढ़ाई से संबंधित कार्यों में भी तेजी आएगी। इसके बन जाने से मध्यप्रदेश राजस्थान के बीच दूरी कम होगी। आने जाने के साथ रोजाना सफ़र करने के लोगों को बस की झंझट और अधिक किराए की समस्या से भी मुक्ति मिल जाएगी।